साल 2023 का चौथा और भारत का पहला और अंतिम चंद्र ग्रहण आज रात के एक बज के पांच मिनट से दो बज के चौबीस मिनट तक भारत में देखा जाएगा और इसके साथ ही तमाम मान्यताओं के साथ में आप स्नान का जो योग है वो भी होगा। इस वक्त हम मौजूद हैं prayagraj के संगम घाट पर। आप देखें किस तरीके से यहाँ लोगों के आने का सिलसिला भी शुरू हो रहा है और चूंकि रात्रि का समय है, एक बज के पांच मिनट के लगभग ये चंद्र ग्रहण की शुरुआत होगी और उसके बाद चंद्र ग्रहण जो है वो दो बज के चौबीस मिनट तक रहेगा। सूतक काल नौ घंटे पहले शुरू हो जाता है, वो इस वक्त चल रहा है। और चंद्रमा की अगर अगर हम आपको दिखाएं तो इस वक्त पूर्णिमा है, शरद पूर्णिमा है और ये जो संयोग है ये भी काफी महत्वपूर्ण है क्योंकि ये लगभग तीस साल बाद ऐसा संयोग बन रहा है जब शरद पूर्णिमा के मौके पर चंद्र ग्रहण लग रहा है और भारत में इस साल ये पहली और आखिरी बार देखा जा रहा है, जिसको लेकर के तमाम तरह की पूजा अर्चना का कार्य भी शुरू हो चुका है और इसके साथ ही साथ जो लोग दिलचस्पी रखते हैं वो घाटों पे पहुंच रहे हैं और देर रात में स्नान आप चंद्र ग्रहण लगने से पहले और उसके बाद भी महत्वपूर्ण तरीके से किया जाएगा। इस बारे में ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ में इस वक्त मौजूद हैं पंडित ब्रजेश मिश्रा, ये हमें जानकारी देंगे। पंडित जी बताइए कि आज का मुहूर्त क्या है और इस चंद्र ग्रहण का असर किस तरीके से देखा जा रहा है?
देखिए, चंद्र ग्रहण में सूर्य और चंद्रमा आमने सामने होते हैं। राहु के कारण ये चंद्रमा ग्रसित होता है और ये ग्रहण शुरू होता है, जबकि सूर्य ग्रहण केतु के कारण होता है। अर्थात आप सीधे सीधे चार नक्षत्र, अब चार ग्रह एक साथ पीड़ित देख रहे हैं इस ग्रहण के उसमें। इस बार जो ग्रहण पड़ रहा है इसमें शुक्र और मंगल छोड़ करके सारे ग्रह आमने सामने हैं और वो सभी इस सभी ग्रह इससे प्रभावित हो रहे हैं, जिससे कि हमारे भूमंडल पर और हमारे जातकों पर इसका सब पर असर पड़ेगा।
मतलब शुक्र और मंगल के अलावा सभी ग्रह इससे प्रभावित होने वाले हैं।
केवल राशियों पर ही नहीं, राशियों के स्वामी भी जब प्रभावित होते हैं तो उनकी राशियां प्रकारांतर में प्रभावित हो जाती हैं।
स्नान का क्या समय है, किस समय स्नान होगा और इसकी क्या मान्यता है? prayagraj चूंकि संगम की नगरी है तो क्या मान्यता है इसके स्नान की?
prayagraj में बहुत साधक रहते हैं। वैसे ग्रहण के ठीक पहले स्नान की बात कही जाती है, शास्त्रीय विधि है। और ग्रहण जब मोक्ष प्राप्त होता है उसके बाद भी स्नान किया जाता है, तभी आपको शुद्धि मिलती है और लगभग इसके दोष से आपको मुक्ति मिलती है। परंतु बहुत से ऐसे साधक हैं, बहुत से ऐसे साधक हैं जो पूरे ग्रहण काल में जल में, यहाँ कमर तक के जल में वो उसमें रह करके अपने मंत्रों का जप करेंगे, गुरु गुरु मंत्र का जप करेंगे, नहीं तो गायत्री मंत्र का जप करेंगे, या राहु केतु सूर्य या चंद्रमा के अलग अलग मंत्रों का जप करते हुए अपने ऊपर से इसके दोष को निकालने की, उससे बचने की व्यवस्था करते हैं।
अच्छा, एक बात और हम समझना चाहेंगे, क्या चंद्र ग्रहण का असर आप कुछ ही राशियों पे पड़ता है या सब पर पड़ेगा और इसके लिए आम उपाय क्या हो सकते हैं? कहा जाता है गर्भवती महिलाओं को थोड़ा दूर रहना चाहिए, बड़े बूढ़े बुजुर्गों को, बच्चों पर, किन पर इसका प्रभाव आपको ज्यादा दिख रहा है और उससे बचाव, एक प्रारंभिक बचाव घर बैठे क्या हो सकता है?
देखिए, इसको मैं दो टुकड़े में बताने की कोशिश करूंगा। आपका पहला प्रश्न था कि किन राशियों पे पड़ रहा है।
दूसरा प्रश्न है कि गर्भवती महिला या सामान्य व्यक्ति पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है। ये एक तरह से कह सकते हैं कॉस्मेटिक पॉल्यूशन है, यानी वातावरण में इस समय ब्रह्मांड में कॉस्मॉस में एक पॉल्यूशन सा आ गया है, तो सभी को बचना है। जैसे इसके सीधे आंखों से इसको नहीं देखा जाता, कोशिश की जाती है कि जिस समय ग्रहण लगा हो उस समय गर्भवती महिलाएं सामने न आए, वो उससे बचें, क्योंकि उनके गर्भ पर इसके विकिरण का प्रभाव पड़ता है। अब आप अभी कहेंगे कि मैंने आपसे थोड़ी देर पहले कहा कि लोग जल में खड़े होकर के ग्रहण के समय यानी चंद्रमा की प्रकाश में भी रहते हैं, तो आप यह समझ लें कि जो तीर्थ होते हैं, तीर्थ का मतलब जल, और जल को यह माना गया कि इन विकिरणों से रक्षा करता है। जिस तरह माँ के गर्भ में जो बालक होता है, बच्चा होता है, वो विकिरणों से बचा रहता है जब तक बहुत ज्यादा विकिरण के सामने वो महिला नहीं आए। तो दूसरी चीज यह है कि सूतक काल के बाद से और ग्रहण के मोक्ष तक कहा गया है कि आप खाना न खाएं, पानी न पिए, हो सके तो आप लोक शंका आदि भी न करें, तथा प्रभु का केवल मानसिक जप करते रहें, किसी को छुए नहीं और धारदार चीजों का प्रयोग न करें, तथा दूसरे जो मनोरंजन के साधन है उनका भी प्रयोग न करें।
एक सवाल और मैं पूछना चाहता हूं, चूंकि ये शरद पूर्णिमा पर पड़ रहा है तो अगर शास्त्र के अनुसार देखा जाए क्या ये शुभ है अशुभ है, और शरद पूर्णिमा की इस बेला में आ, किस तरीके का प्रभाव देख सकते हैं? क्या फलदायी कम होगा? कुछ लोग छतों पर चंद्रमा की छाया में खीर रखते हैं, मिष्ठान रखते हैं, उसके लिए इस समय क्या नियम?
देखिए, ग्रहण तो हर समय पूर्णिमा को ही पड़ेगा और सारी पूर्णिमा हमारे लिए बहुत अच्छे पर्व होते हैं। तो शरद पूर्णिमा पे इस बार तीस वर्ष के बाद ये ग्रहण पड़ रहा है। रही बात खीर की, खीर की जो मान्यता है वो आयुर्वेदिक पर उद्देश्यों से है, यानी ये इस समय चंद्रमा पृथ्वी के सबसे नजदीक बहुत ज्यादा प्रकाशवान होते हैं और उनकी अमृतमयी किरणें इस समय पृथ्वी पर आती हैं, हम उसका सीधे लाभ लेते हैं खीर के माध्यम से। दूसरी चीज है, कुछ आयुर्वेदिक दवाएं भी आज प्रयोग बनाई जाती हैं और वो कल या अगले दिनों में इसको खिलाई जाती है रोगियों को। अब आपने ये कहा कि इसका कोई असर पड़ने वाला है या नहीं पड़ने वाला है, तो ये समझ लें कि खीर को हम रख सकते हैं छत पर, एक बजे के पहले तक रख सकते हैं, एक बज के पांच मिनट के पहले तक रख सकते हैं, लेकिन रखने में भी एक विधि है कि तुलसी का पत्र, दूर्वा या कुश, ये चीजें जो होती हैं ये इस तरह के विकिरणों के प्रभाव को खत्म करती हैं। आपने देखा होगा जो पवित्री पहनी जाती है वो भी कुश की होती है, तो इनमें इतनी क्षमता होती है कि वो ग्रहण के दुष्प्रभाव को बचा सकते हैं। इसलिए जो खीर रखने वाले हैं वो रखें और एक बजे, एक बज के पांच मिनट के पहले उसको।
सबसे बड़ा मंत्र क्या है? राम का नाम ले घर पे बैठ करके माला जपें, सबसे बड़ा मंत्र क्या है?
देखिए, सबसे बड़ा तो मंत्र गुरु मंत्र है।
उसके बाद जो आप ज्योतिषी ढंग से देखेंगे तो चूंकि चार ग्रह सीधे हर बार आते हैं लपेट में, राहु, केतु, और ये किसको ग्रसित करता है? सूर्य को और चंद्रमा को। तो हम ये समझते हैं कि सूर्य के मंत्र का जप इस समय किया जाए, चाहे वो आप गायत्री का मंत्र जपें या उनके सीधे सीधे मंत्रों का जप करें, चंद्रमा के मंत्रों का जप करें, राम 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 जो मंत्र है, महामंत्र है, तारक मंत्र है, आप उसका भी जप कर सकते हैं, या आप किसी भी मंत्र की सिद्धि चाहते हैं आप उससे जप सकते हैं। और वैदिक ढंग से इसके कुछ दूसरे मंत्र हैं जो सब सामान्य सर्वसामान्य उसको नहीं कर सकता।
बिल्कुल साफ तौर पर अगर देखा जाए तो ये जो चंद्र ग्रहण की युक्ति है वो बहुत ही अलग है। और चंद्रमा की ओर आप देखिए, चूंकि शरद पूर्णिमा है तो इतना खूबसूरत आज चंद्र का दर्शन हो रहा है, लेकिन आज एक बजकर पांच मिनट पर चंद्र ग्रहण लगेगा और दो बजकर चौबीस मिनट के लगभग रहेगा। और prayagraj के संगम के तट की ओर अगर आप नजर डालेंगे तो जो श्रद्धालु हैं, जो लोग इस समय स्नान करना पसंद करते हैं, जो अपने आराध्य को मानते हैं, वो यहाँ पर तट के पास पहुंच रहे हैं और <clears throat> इंतजार कर रहे हैं उस बेला का जब चंद्र ग्रहण के दौरान वो स्नान करेंगे, उसके पहले और उसके बाद, और अपने घर, परिवार और समाज की शांति के लिए इस प्रमुख तौर पर जो है इस <clears throat> ग्रहण से पहले स्नान को किया जाएगा, जिसको लेकर के तमाम तैयारियां हो चुकी हैं। समय अब चल रहा है, sutak kaal शुरू हो चुका है और अब से कुछ ही देर में चंद्र ग्रहण की वो बेला आएगी और इसका असर तमाम राशियों पर देखा जा रहा है, जिसको लेकर के पूजा पाठ और तमाम तरह की साधनाओं का दौर शुरू हो चुका है। prayagraj से कैमरामैन संदीप के साथ अभिषेक मिश्रा, Aaj Tak.